नमस्कार आपके साथ मैं हूँ विजेशी और आप देख रहे हैं एसी अन भारत आई रुक करते हैं चार बजे की चार बड़ी ख़बरों पर लेकिन उससे पहले एक नज़र हेडलाइन्स पर विडी शर्मा ने कॉंग्रेस पर बोला हमला दिख विजेखे एद पर दुआ करने पर साधा निशाना कहा केवल कॉंग्रेस ही गुलामी का प्रतीक बची है हर बूत पर कॉंग्रेस इस बार हारेगी गले में तार से फस कर हुई तेंदुए की मौत दो बैलों के शिकार के बाद मौत की नींद सोया तेंदुआ जवलपुर में हुआ पोश्ट माटम खेतों में फेंसिंग करने वाले तारों से हुई मौत ओलव रिष्टी से फसले बरवाद किसानों की मुश्किले बढ़ी तीन दिनों से लगातार हो रही ओलव रिष्टी प्रशासन से मौवजे की मांग पानी के लिए आज भी तरस रहे लोग आदिवासी शेत मशगमा तहजील का मामला साफ पेजर के लिए लोग सालों से परेशान सरकार की तमाम योजनाओं की जमीनी हकीकत 5-5 किलो मिटर दूर से पानी लाने को मजबूर लोग बसी में पीने के पानी की मारा मारी चार बजे की चार बड़ी खबरों पर विस्तार से बात करेंगे लेकिन उससे पहले जान लेते हैं कौन सी है वे बड़ी खबरें कॉंग्रेस ही गुलामी का प्रतीक बची है का हर बूत पर कॉंग्रेस इस बार हारेगी दूसरी खबर आ रही है दमों से जहां गले में तार से फसकर हुई तेंदुए की मौत दो बैलों के शिकार के बाद मौत की नींद सोया तेंदुआ जवलपुर में हुआ पोस्ट माटम खेतों में फेंसिंग करने वाले तारों से हुई मौत तीसरी खबर आ रही है बैतूल से जहां ओला व्रिष्टी से फसले बरबाद किसानों की मुश्किले बढ़ी तीन दिनों से लगातार हो रही ओला व्रिष्टी प्रशासन से मुआवजे की मांग चौथी कबर आ रही है चित्रकूर से यहां पानी के लिए आज भी तरस रहे लोग आदिवासी शेत्र मचगवा तहसील का मामला साफ पेजर के लिए लोग सालों से परेशान सरकार की तमाम योजनाओं की जमीनी हकीकत पांच पांच किलो मीटर दूर से पानी लाने को बता दे सबसे पहली खबर आ रही है चतरपूर से जहां चतरपूर में बीजेपी के प्रदेशा ध्यक्ष और खजवाहो लोगसवा सीट के प्रत्याशी वीडी शर्मा ने प्रिस कॉंफरेंस करते हुए कॉंग्रेस पर जोरदार हमला बोला उन्होंने दिगविजा सिंग पर दुआ करने पर हमला करते हुए कहा कि दिगविजा सिंग जयते नेताओं ने हमेशा त्रुष्टी करन की रणनीती की है उन्होंने कहा कि देश में जितने भी गुलामी के चिन्न थे उन्हें पीएम मोदी ने मिटा दिया है मोदी जी की गैरंटी है कि दिल्ली में ना कर सुभाश चंद्रबोश की मूर्ती लगवादी अब एक ही गुलामी का प्रतीक बचा है वह है कॉंग्रेस वह भी इस बार मोदी जी देश से खत्म कर देंगे उन्होंने कहा कि हर बूत पर कॉंग्रेस इस बार हारेगी इस दोरान बीजेपी प्रदेश अध्यक्ष के सामने चतरपूर जनपत के कॉंग्रेस अध्यक्ष के पती सहित कॉंग्रेस समर्थक जनपत सदस भी कॉंग्रेस छोड बीजेपी में शामिल हो गए जिस पर अधिक जानकारी के लिए चतरपूर से हमारे समवाद दाता विकाश रिदिख सिख जूट चुके हैं विकाश लो जी विजेश्री मैं आपको बता जूँ कि जैसे जैसे चनाओं की तारिक नजदीक आ रही है जैसे जैसे आरोफ अर्चा रोफ का दौर चलना है जैसे अभी विजी चर्मा जी जो प्रदेश अध्यक्ष भाजपा के उनके द्वारा रिस कॉंसेंस कर मेडिया से रूबरू ह हुआ गया उन्होंने आरोफ लगाए बिजी जी के ऊबर उनने कहा कि कांगरे सब्सक्राइब होने की तगार पर है और जैसे कि पहले भी देशा था प्लीन सीट किया गया था और अभी भी हम जो है उन्तिस की उन्तिस सीटे मर्टपड़ेश में लीते हैं जी विकास अगर बात करें कि जैसे वीडी शर्मा ने ऐसे कटाक्ष शब्दों का प्रयोग किया है तो इस पर मेरा दूसरा सवाल ये है कि लगातार कॉंग्रेस के सैकडों नेता वापताधिकारी बीजेपी में शामिल हो रहे हैं ऐसे में कॉंग्रेस खाली होने की कगार पर है कॉंग्रेस के ओर से क्या बयान सामने आ रहे हैं? जी और जो बचे हैं तो सक्के कॉंग्रेसी बचे हैं आपका क्या विचार है इस पर? जी कि मैं आपको बता दूँ कि अपने सब कोई यही कहता है अगर कॉंग्रेस इन्यों से पूछा जाए तो मुझे कहते हैं कि हम जीत रहे हैं बीजी सर्वाजी भाई प्रत्यासी को पता ही लहीं चलता है वो तो प्रत्यासी को कहना है कि हम जीत रहे हैं कोई भी प्रत्यासी हो अपने लिए पोई यह थोड़ी बताएगा कि हमाई यह क्या है वाकि की ठीच है तब प्रत्यासी अपना मेनद कर रहे हैं किना प्रसार कर रहे हैं प्रसार कर रहे हैं और अपनी बैस से लह रहे हैं विकास वीडी शर्मा खजवाहो सीर से मौजूदा सांसाथ है रुजेपी ने एक बार फिर्ण उन्हें ही टिकर दिया है श्रेत की जनका का अंता के कितना समर्थन उन्हें मिल रहा है बिल्कुल समर्थन की बात करें तो जैसे ही प्रत्यासी कीसी भी पार्टी का प्रत्यासी जाता है तो जन समूई अपने आपे करता हो जाता है और उनके साथ कार करता है तने रहते हैं जी पाजपा सरकार के महजुदा प्रदेश अब्डेक्ट है उनके साथ बहुत सारी कार करता रहते हैं प्रसास में कमना भी रहता है मनलग काफी लोग उनके साथ रहते हैं जहां भी जाएंगे तो भी रिखती सभार रखी हो रही है प लेकिन उनका अपना जो जन संपर्ख है उनका लगातार नेरंतर जा रही है लोगसभा खज्राव में विकास जैसे च्छतरपुर में बीज़ेपी की प्रदेशा धैक्ष और खज्राहू लोगसभा सीट के प्रत्याशी बीडी शर्मा ने प्रेस कॉंफरेंस करते हुए प्रत्याव का दौर जब तक चलते ही रहें जे आपका बहुत भाँत धन्यवाद विकास तो आपको पता देए खबर है च्छतरपुर से जहां च्छतरपुर में बीज़ेपी के प्रत्याशी बीडी शर्मा ने प्रेस कॉंफरेंस करते हुए कॉंग्रेस पर जोड़दार ह हमला बोला उन्होंने दिगविजय सिंग द्वारा एद पर दुआ करने पर हमला करते हुए कहा कि दिगविजय सिंग जैसे नेताओं ने हमेशा त्रुष्टी करण की राजनीती की है उन्होंने कहा कि देश में जितने भी गुलामी के चिन्न थे उन्हें पीम मोदी ने उन्होंने कहा कि हर बूत पर कॉंग्रेस इस बार हारेगी, जोरान बीजे पी प्रदेशा अध्यक्ष के सामने छतरपूर जन्पत के कॉंग्रेस सध्यक्ष खेपती, सहित कॉंगेस समर्थक जन्पत सदस भी कॉंग्रेस छोड़ बीजे पी में शामिल हो गय będzie रुख बतला है तेज आंधी तूफान के साथ बारिश ने एक तरफ तेज गर्मी से थोड़ी राहत दी है तो वहीं इससे किसानों की मुश्किले बढ़ गई है मौसम के इस रुख का असर बैतूल में भी देखने को मिला जहां तेज आंधी तूफान के साथ हुई बारिश के साथ ओलव रिष्टी ने फसल को बरबाद कर दिया है बतादे की जिले से विकासखंड आमला की कई गावों में तीन दिनों से लगातार हो रही ओलव रिष्टी से किसानों की फसल बरबाद हो गई क्रामपल जायत हत नोरा चोपना के इत किसानों ने प्रशासन से मुआफजे की मांग की है जिस पर अधिक जानकारी के लिए बैतूल से हमारे समवादाता राहूल नागले जूट चुके है राहूल प्रदेश के कई हिस्सों में मौसम लगातार बदल रहा है जिसके चलते हैं आधि तूफान के साथ बारिश भी हो रही है बैतूल शेत में मौसम के क्या हाल है जी राहूल तो आपको बता दे कि एक हबर आ रही है बैतूल से जहां बैतूल में एक बार फिर मौसम का रुख बदला है तेज आधी तूफान के साथ बारिश ने एक तरफ तेज गर्मी से थोड़ी राहत दी है तो वहीं से किसानों की मुश्किले बढ़ गई है मौसम के सुरुख का असर बैतूल में भी देखने को मिला जहां तेज आधी तूफान के साथ हुई बारिश के साथ ओलव रिष्टी ने फसल को बरबाद कर दिया है बताते की जिले से विकास खंड अमला की कई गामों में तीन दिनों से लगातार हो रही ओलव रिष्टी से किसानों की फसल बरबाद हो गई जिस पर अनिक जहनकारी के लिए बैतूल से हमारे समवादातार राहुल नागले चूड़ चूड़ चुड़ है राहुल प्रदेश के कई हिस्सों में मौसम लगातार बदल रहा है जिसके चलते आधी तूफान के साथ बारिश भी हो रही है बैतूर शेत्र में मौसम के क्या हाल है? जी राउल मेरा दूसरा प्रश्णी ये है कि बेमौसम हो रही बारिश के चलते किसानों की परेशानी बढ़ गई है खेतों में खड़ी फसल को काफी नुकसान पहुचा है किसानों की क्या प्रतिग्रिया सामने आ रही है? अब करें किसानों की जो फसले फसलों का नुकसान हुआ है इसको पहुचान के चैरे पर माय थी है और किसान चाहता है कि प्रतासन से गोः लगाई है उणोंने कि हमें फस्लों का भीमा दिया जाए जिसे हम आगे हमारे परिवार और जो रोजी-्रोटी चलती है उससे भकुर सरा जाए हमारी जो फक्षूरे नुक्तान होई इसका हमें भीमा दिया जाए जी रहूल अप्रेल माह का दूसरा सब्ता चल रहा है अभी ऐसे में भीशन गर्मी के बीच मौसम लगातार बदल रहा है आपको क्या लगते हैं कि लोगों के स्वास्त के लिए यह कितना हानिकारक साबित होगा रहूल तीन दिनों से चौमक के साथ जोटा है पानी और ओलव रिष्टी से गर्मी की फसल जो किसानों के वो पूरी बर्बाद हो रही तो आप इसमें विस्तार से बताएंगे कि किसानों की फसल कितनी बर्बाद हुई है जिन किसानों की फसले बरबाद हुई जिनके कुछ इसकानों के दो से तीन एकड़ में जो फसले लगाई थी वह बरबाद हुई है जिसे कुछ इसकान जिने जैसे की बताया गया था जो घर्मियों की जो रहते हैं अपने आम जामून मौवा जो कि रहते हैं वो भी बरबाद हो चुके हैं और प्राई किसानों ने यहां तक जो उड़ा दो मुंग और जो मिर्टियों ते तमाटर होते हैं उस तक उनका बरबाद हुआता है इनका काफी नुक्तान हुआ है यह किसानों का नुक्सान हुआ है राउल जैसे किसानों को इस मौसम के बदलाव से काफी भारी नुक्सान हुआ है ऐसे में क्या प्रशासन की कोई प्रतिक्रिया सामने आई है मैं अभी तो देखने में आया है प्रतासन के भी कोई प्रतिक्रिया सामने नहीं आई है हाला कि वो कलिक्टर सान ने जरूर दिये कि जिन किसानों की प्राक्रितिक अब्दा से फसले बरबाद रिये उन्हें मौज़ा दिया जाएगा आपका बहुत बहुत धन्यवाद राहू तो आपको बता दे एक ख़वर है बैतूल से जहां एमपी में एक बार फिर मौसम का रुख बदला है तेज आधी तूफान के साथ बारिश ने एक तरफ तेज गर्मी से थोड़ी राहत दी है तो वहीं इससे किसानों की मुश्किले बढ़ गई है मौसम के इस रुख का असर बैतूल में भी देखने को मिला जहां तेज आधी तूफान के साथ हुई बारिश के साथ ओला वृष्टी ने फसल को बरबाद कर दिया है बतादे की जिले से विकास खंड अमला की कई गावों में तीन दिनों से लगातार हो रही ओला वृष्टी से किसानों की फसल बरबाद हो गई है सबसे आखरी खबर आ रही है चित्रकूर से जहां एक सामान निसाब प्रश्ण है अगर किसी से या पूछा ज्राय की जीवन जीने के लिए सरवाधिक आवश्या क्या है तब सहज रूप से इंसान का जवाब होगा हवा और पानी और दोनों ही चीजें केवल प्रकृती प्रदक्त हैं जिनने शायद ही किसी इंसानी फैक्टरी में बनाया जा सकता है सरकारे जरूर चांद, सूरज और मंगल ग्रहों पर जा पहुँची है लेकिन आम आदमी को आज भी दोनों ही मुलभूत आवश्यक्ताओं के लिए जब्दों जहद करते वेद देखा जा सकता है देश की मोदी सरकार द्वारा जहां हर घर को साफ सच पेजल उपलब्ध कराने के लिए हर घर नलजल योजना बना कर क्रियानवित कारेवाई की जा रही है लेकिन देश में आज भी तमाम ऐसे इलाके हैं जिने 76 साल की आजादी के बाद भी साफ पेजल उपलब्ध नहीं है खासकर ऐसे आदिवासी इलाके जहां लोगों को यह भी मालूम नहीं है कि विकास की शिडिया का नाम है 76 साल के आजादी के बाद इतना जरूर हुआ है कि नेताओं और नौकरशाहों ने जरूर इन इलाकों की बहतरी के सब जुबाग दिखाते हुए जमकर अपनी अपनी तिजोरियां भरी है जिस पर अजिक जानकारी के लिए चित्रकूर से हमारे समवादाता विनोध शर्मा जूट चुके है विनोध भीशन गर्मी के बीच पानी को लेकर हर और समस्या सामने आती है चित्रकूट के आदिवासी श्यत में भी गर्मी शुरू होते ही पानी की समस्या सामने आने लगी है किस तरह लोगों को परिशानी का सामना करना पड़ रहा है जी जेसरी मैं बताना चाहूँगा ये सपना जिने की जो मजगवा तरहील है ये को अदिवासी बाहुली चर्टीर में मजगवा तरहील और अदिवासी चर्टीर में बहुर बंपार्थ रन्ते हैं तो एकते हां आदिवास की सप्बोर्षण में तो इस थेधर की समस्या है वहां बहुतायक में देखने को मिलती है और जब गर्मी का दौर सुन होगा है तो उस समय एक डब्बे पानी के लिए लोग तीन दिन चार-चार किलोमेटर दूर से जाकब के लेकर के आते हैं दन्दा पानी पीने में बजबूर होते हैं और किस तरह से जीवन एपन करते हैं जिनहें आप सहर दूर से वीडियो में देख सकते हैं कि किस तरह से लोग सुवेरे से गाओं के लोग सारे काम अपनी चोड़ करके पानी देने के लिए तीन से चार किलो मेंटर दूर एक जंगरी चोहड़े जाकर कि आता से पहुँच जाते हैं कि वो सुबह पहुच जाएंगे तो उनको साफ पानी मिल जाएगा कि जैसे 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 लोगों की दीर वहाँ ब्लबती जाती है तो फिr वूपानी धीर यूबनी त擊 इसकी आता से गावके बशें बूढ़ें बुझद वह सब अपना 500 के लिए वहाँ जाकर के लाएं पर लग जाते हैं बावजूद इसके भी दिन दिन धर लोग पानी के लाहें में लगे रहते हैं, परिशाल मुंते रहते हैं, और उसके बाद भी किसी बीचर रहते हैं, गंदा पानी पी चके अपना जीवे गुजब बशक करते हैं. सरकारों के अगर बात की जाए तो जो है सरकारें बात करती हैं कि संद्रपाफ पे मंगल पे पहुंच गई हैं स्वावादिक पहुंच गई हैं कि में कोई दिजार नहीं है बिनोर जी आपने बिल्कुल सही कहा है मैं इसमें और विस्तार से जानना चाहूँगी कि केंडर और राजसरकार आदिवासियों के लिए सैकरो योजना चला रही हैं सब को पता है कि साथी नलजल योजना भी चला रही है लेकिन सभी योजना जसकी तस बनी हुई है और लोग आज भी पानी के लिए परिशान हो रहे हैं इस पर आप थोड़ा विस्तार से हमें बताएंगे देखें ये जो मज़गार तक्रीज है तो यह इसमें बहुत सारे इलाके हैं कि लोग एक एक बून पानी के लिए परिशान होना शुरू हो जाते है कि लेज क्यादी को 76 साल हो गयह हैं तमाम यौत शाल की वे बनते ही पर समान के के मोज़ी शरकार की यौत खार म हरनी यूतना कि हर घर में जो हर पानी पॉचाने वैखना है लेकिन ये सब सारी योजनाएं जो है बेनानी हैं वहां के वहां हम गाउं में गए और वहां के लोगों तरने बात के थी तो उन लोगों ने बताया कि ये जो हम पानी की जो समझते हैं ये हमारे पूरुजों के समझ से चली आ रही है मतलब आप समझ सकती हैं कि 77-78 साल के जो गाउं के लोग ने बुझोगें वो ये बता रहे हैं कि हमारे पूरुज भी इसी चोड़े का पानी इसी चोड़े का पानी जो पहारों से जिरे जिरे रिज़ करके इसस्वा होगोर वहां भरता है तो इसी तरह से पीते रहे हैं, बिमार होते रहे हैं और अगर ये कहा जाए कि इलाज के अभाव में दम दोते रहें तो भी कोई अपिस्वयूक्ती नहीं होगी पुल भीनातर की ये उनकी नियत बन देंगे है अरकारे इस होर कोई ध्यान देना नहीं चाहती है अधिकारी करम चारी भी इनकी कुछ सुनते नहीं, गाउं पे लोगों ने बताया है कि बीचे कुछ पहले यहाँ पे बोर परवाया रहा था, लेकिन वो बोर तिंचार दिन चला और उसके बाद भी वो खराब हो गया, तिंचार दिन लोगों को पानी बीला आ और फिर वो खर तो विनोच जी एक हैना बिल्कुल था ही होगा कि समस्या को पीडी दर पीडी ने इसका सामना किया है आपकर क्या कहना है कि क्या इस टेट के आदिवासियों ने पानी की समस्या को लेकर जन प्रित्ती निधियों और संबंदित अधिकारों से शिकायत नहीं कि रहा है नहीं नहीं मैं देखेशी कारशे अधिकायत को नहीं यह तो वहां के जन प्रित्ती निधियों को पता है जी बिल्कुल लाँ के से अनि कि और वहां के ज़िदाये संसर्द शूकि संसना जीजे मैं जो बश् धौनамен है we वो लगातार पांचवी बार चुनावद रहे हैं सांसरी का गनेश सिंग पिछली 6-5 वर्षी से ये सीट भाज़का की है पिछले 18 वर्षों के लगभभ मतकुदेश में भाज़का की सरकार है 19 वर्ष हो गए पारी जानकारियां है लेकिन कोई कुछ करना नहीं चाहता है पुल मिलाकर करके ये कहा जाए कि योजनाओ का जो सब्जबाद दिखा करके लोगों ने पिजोईया भरी हैं तो वो अतिसयोक्ती नहीं होगी लेकिन मूल भूत जमीन पे अगर देखा जा तो किसी भी योजनाद गरी बादवासी को कोई लाब नहीं लिगा बिलकुल जी आपका बहुत बहुत धन्यवाद विनोच जी तो आपको बता दी एक खबर है चित्र कूर्ट से जहां देश की मोधी सरकार द्वारा जहां हर घर को साफ सच पेजल उपलब्द कराने के लिए घर गर नलजल यूज बना कर क्रियानवित कारवाई की जा रही है लेकिन देश में आज भी तमाम ऐसे इलाके हैं जिन्हें 76 साल के आजादी के बाद भी साफ पेजल उपलब्द नहीं है खासकर ऐसे आदिवासी इलाके जहां लोगों को यह भी मालूम नहीं है कि विकास की स्चिडिया का नाम है 76 साल के आजादी के बाद इतना जरूर हुआ है कि नेताओं और नौकर्शाहों ने जरूर इन इलाकों की बहतरी के सब जुबाग दिखाते वे जम कर अपनी अपनी तिजोरियां भरी हैं हमारे सभी समवाद दाताओं का शुक्रिया तो ये थी चार बजे की चार बड़ी खबरे खबरों के लिए बने रहे एसी अन भारत पर